बलिया मुवे सड़क हाथसे में चार की मोत एक को लगी गंभीर चोट पता दे कि देरात टेक्टर और बाइक की टेकर में चार लगों की मोत हो गई है समुवार की देरात नगरात अना छेतर के गोठाई तिलकारी गाओं के पास टेक्टर और बाइक की टेकर होगे जिसमें बाइक सवार दो लोग और टेक्टर पर सवार दो लोग गमी रुप से गायल होगे जिन्हें इलाज के लिए जिला अस्पता लाया जा रहा था कि रास्ते में ही तीन की मोत हो गई जबकि एक ब्यक्ति की इलाज के दोरान मोत हो गई वह इस घटना भी एक ब्यक्ति मामुली रुप से गायल हुआ था जिसे इलाज के बाद घर भेद दिया गया है पुलिस का कैना है कि बिती रात में तिलकारी मोड के पास टेक्टर और बाइक की आमने सामने हुई टेकर जिसमें बाइक पर सवार दो ब्यक्ति की वही पर मौत हो गई और टेक्टर में सवार एक लोग की मौत हो गई सेस लोगों का इलाज के लिए बेजा गया थे जिसमें एक इलाज रत ब्यक्ति की मोत हुई है इसमें जो टेक्टर का ड्राइबर है उसे गिरफतार किया गया है और आगे की बैदानी करवाई की जा रही है उदधर घटनकी जानकारी होते ही पूरे परिवार में मिर्तकों के घर में कोहराम बच गया मृतक होने वालों में सलिंद्र राजबर उम्रे 25 वर्थ पुत्र राजबादूर निवासी खनवर थाना नगरा जनपद बली बंटी राजबर उम्रे 26 वर्थ राम असरम राजबर निवासी खनवर थाना नगरा जनपद बली यां सियू दरस उम्र बावन वर्ष निवासी गयना थाना हलदर पूर जनपन महू तथा पच्पन वर्षिया एकब्रीद की मोत हुई है जब ये गहल बेक्ति को उपचार के बाद छोड़ दिया गया है कि अब ये बीती रात में लगवग रात में साड़े दस वजे थाना नगरा के तिलकारी मोड पर एक तरफ से ट्रैक्टर आ रहा था और बूसरी तरफ से बाइक पर दो लोग जा रहे थे इनमें आमने सामने में टक्कर हुई है जिसमें बाइक पर सवार दो व्यक्तियों की व सेट नास्तल पर सेश लोगों को जो है इनको इनको इलाज के लिए बेजा गया था जिसमें एक इलाज रद्व्यक्तिकी में लेक्ति हो गई है और इसमें जो ट्रैक्टर का ड्राइवर है उससे गिरफतार किया गया है और आगे अभी इसमें जो पी-म की कारवाई चल रही है और वाइधानी कारवाई भी इसमें आगे की जा रहे हैं